Hello Friends, आपका स्वागत है UPCI SS Prime YouTube Channel पर आज का हमारा टॉपिक है माउस के परकार के माउस कितने परकार के होते हैं बात करें माउस के परकार के तो माउस हमारे कई परकार के आते हैं लेकिन हमने यहाँ पर केवाल चार माउस को डिसकर्स किया है जो आज कल सबसे ज़्यादा प्रियोग किया जाते हैं सबसे पहला हमारा मेकेनिकल माउस आता है फिर आप्टिकल माउस आता है उसके बाद वार्लिस माउस और वार्ड माउस यह हमारे होते हैं माउस के परकार तो चलिए हम जानते हैं कि mechanical mouse क्या होता है mechanical mouse mechanical mouse एक बिसेश प्रकार का mouse होता है जिसके नीचे एक rubber की ball लगी होती है यह ball cursor को computer screen पर घुमाने का काम करती है यानि कि हम ball की सहाथा से अपने cursor को computer पे एक इस्थान से दूसरे इस्थान ले जा सकते हैं PCV file folder को select कर सकते हैं अपने cursor से इस mouse का आकार optical mouse के ही समान होता है और दोनों के कारी करने का तरीका भी काफी समान होता है जो हमारे optical mouse आते हैं सेम उसी तरीके से हमारा mechanical mouse भी work करता है जो काम optical mouse कर सकते हैं वही कार हमारा mechanical mouse भी कर सकता है और दोनों एक दूसरे के काफी समान होते हैं Mechanical mouse का उप्योग काच वाली सता पर किया जा सकता है और इसका उप्योग करना बहुत ही सरल होता है इस प्रकार के mouse बहुत अधिक समय तक चलते हैं जो हमारे Mechanical mouse आते हैं एक बार ले लिए काफी लंबे समय तक चलते हैं और इस प्रकार के mouse यूजर को अधिक सटीकता प्रदान करते हैं यानि कि यूजर को चलाने में बहुत ही सरल होता है Mechanical mouse फिर उसके बाद हमारे आते हैं Optical mouse आप्टिकल mouse का विश्कार 1999 में Microsoft के दोरा किया गया था आता दा आप्टिकल mouse की लाइट लाल होती है क्योंकि उसमें जो LED इस्तेमाल होती है वह सस्ती होती है तथा फोटो डिडेक्टर्स लाल प्रकास के प्रति अधिक सेंसिटिव होते हैं यानि कि संबेदन सील होते हैं हमारे mechanical mouse में बाउल का यूज होता था लेकिन जो हमारे mechanical mouse है बाल के इस्तान पे इसमें LED light का उप्योग कर दिया गया और LED light red color की होती थी क्योंकि जो हमारे LED light होती है वो फोटो डिडेक्टर्स यानि कि लाल तंग के प्रति अधिक संबेदन सील होते हैं इसलिए इसमें red light का उप्योग किया जाता है फिर इसके बाद हमारा आता है wireless mouse कि wireless mouse क्या है wireless mouse एक प्रकार का mouse होता है जिसे computer के साथ जोडने के लिए हमें किसी भी प्रकार के wire की जरूरत नहीं होती है और इसको हम अपने computer के माध्यम से Wi-Fi, Radio तरंगे और Radio Frequency का उप्योग करके computer से जोड सकते हैं wireless mouse में transmitter और receiver का उप्योग किया जाता है जो signal को भेजते हैं और प्राप्त करने में मदद करते हैं transmitter का काम होता है signal को transfer करना यानि कि एक इस्थान से दूसरे इस्थान पर भेजना कोई हम data भेजते हैं तो वो काम transmitter का होता है receiver का काम होता है signal को प्राप्त करना यानि कि एक इस्थान से डाटा भेजा गया है उसको receive करना प्राप्त करना यह हमारा receiver का काम होता है अगर दूसरे सब्दों में कहें तो जो हमारे wireless mouse आते हैं इसमें किसी भी प्रकार का तार इस्तेमाल नहीं होता है और इस mouse को हम cordless mouse के नाम से भी जानते हैं wireless mouse को तो आप लोग समझ गए होंगे कि wireless mouse क्या होते हैं और जो हमारे wireless mouse आते हैं wireless mouse बहुत अधिक महेंगे भी आते हैं फिर उसके बाद हमारा आता है wired mouse वाइड माउस क्या होता है और USB port के मादेम से computer को input प्रदान करता है कि हमें क्या करना है या mouse तेजगती से computer को input या command देता है या एक लोग प्री mouse है जिसका इस्तेमाल ज़्यादातर घरों और आफिस में किया जाता है वाइड माउस का उप्योग करना क्योंकि बहुत ही आसान होता है wireless mouse के तुलना में सस्ता भी आता है और wireless mouse महेंगे आते हैं वाइड माउस wireless mouse के तुलना में सस्ते होते हैं तो आप लोग समझ गए होंगे कि हमारे माउस कितने प्रकार के होते हैं और हर प्रकार के माउस का अलग-अलग कारे होता है देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद हम मिलते हैं अगली वीडियो में Thanks for this watching वीडियो